Ukraine के पास समंदर में बड़ी रूसी हलचल। ब्रेक करें इस वक्त की बड़ी खबर, सिर्फ ब्रेकिंग राहुल। <clears throat> Black Sea में रूस के नौ जहाज देखे गए। अजोव सी में रूस का एक जहाज तैनात किया गया। <coughs> मेडिटेरेनियन सी में रूस के आठ जहाज तैनात हो गए। यूक्रेन पर रूस के बड़े हमले की तैयारी। अब now with the visuals Rahul, सीधे आइए, बहुत बड़ी खबर है आज की, सबसे बड़ी खबर मैं आपको बताना चाह रहा हूं। ये देखिए फिफ्टी फिफ्टी में यूक्रेन के पास समंदर में बड़ी रूसी हलचल। Black Sea में रूस के नौ जहाज देखे गए। एजोव सी में रूस का एक जहाज तैनात हुआ है। मेडिटेरेनियन सी में रूस के आठ जहाज तैनात हैं। यूक्रेन पर रूस के बड़े हमले की तैयारी है। सीधे की ग्राफिक्स पर आइए, ये बहुत बड़ी खबर है, समझिए इस खबर की महत्ता को। समंदर से रूस की बड़ी तैयारी चल रही है। मैं चाहूंगा राहुल फुल ग्राफिक्स दिखाइए इस वॉल के साथ, फुल ग्राफिक्स पहले दिखाइए क्या चल रहा है, ध्यान से देखिएगा। Black Sea में आठ शिप है यहां पर, समंदर में यहां पर देखिए Black Sea में आठ शिप और सोलह कैलिबर मिसाइल के साथ ये तैनात हैं। मेडिटेरेनियन सी में आठ शिप, छत्तीस कैलिबर मिसाइल, ये देखिए छत्तीस कैलिबर मिसाइल। एजोव सी में, सी ऑफ एजोव जिसे कहते हैं, मरियोपोल के ठीक नीचे, जहां तक आपको बताना चाहूंगा मनीष भी गए हैं वहां पर, अगर मैं गलत नहीं हूं, वहां पर एक शिप तैनात है। इस खबर के साथ राहुल, इस खबर की शॉर्ट्स के साथ सीधे चलिए कॉमोडोर जीजे सिंह सर के पास। सर, ये जो डिप्लॉयमेंट है, क्या आपको नहीं लगता ये बड़े अटैक की तैयारी है, खासकर वो जो तीस अप्रैल की बात की जा रही है? <coughs>
जी बिल्कुल। इसके साथ मैं एक चीज कहना चाहता हूं कि जैसे कि जो रशियन बेड़ा है उसने अपनी जो प्रेजेंस है वह बढ़ाई है और मेडिटेरियन भी, भी उनका प्रेजेंस है।
सॉरी
अगर वो मेडिटेरियन से जाना चाहते हैं टुवर्ड्स Black Sea, तो उनको ये टर्की के रास्ते से जो जो वहां पे उनको स्ट्रेट मिलती है वहां से निकल के जाना पड़ता है, बहुत नैरो स्ट्रेट है। और मेडिटेरियन सी के अंदर अगर नेटो की फोर्सेस को देखा जाए तो वो भी प्रेजेंट हैं, ऐसे नहीं कह सकते कि वो वहां पे प्रेजेंट नहीं है। ये एरिया जितना भी मेडिटेरियन का है, it is dominated, dominance जो है वो नेटो अमेरिकन फोर्सेस की है वहां पे। और जो रशिया का अभी आ, मुझे एम लग रहा है, उसका मकसद ये सब कुछ करने का है, वो है ओडेसा के ऊपर कंट्रोल करना, क्योंकि ओडेसा एक ऐसी पोर्ट है जहां से पूरी एक्सपोर्ट जो है खास करके वीट की, ग्रेन की, वो वहां से निकलती है। और अभी रशिया
सर, और आप हैरान होंगे सर, आप हैरान होंगे कॉमोडोर जीजे सिंह सर, जो अगली खबर है यूक्रेन में पैनिक कितना है वो मैं आपको दिखाने वाला हूं। Sir please be with me, बड़ी खबर राहुल। हमारे जितने भी दर्शक हैं, look at your on the left side, आपकी आपकी स्क्रीन पर राइट साइड पे लोगों के ठीक नीचे देखिएगा, मैं आपको एक ब्रेकिंग दिखा रहा हूं। ब्रेक करें, it's a new experiment thanks to my P C R. यूक्रेनी सेना के पास मिसाइलों की कमी, इस वक्त की बड़ी खबर, ब्रेक करें।
यह देखिए खबर, यूक्रेनी सेना के पास मिसाइलों की कमी। मैं यहां पर जाके बता रहा हूं, यह देखिए अब आप नीचे विजुअल्स को प्ले ऑन करिए। पश्चिमी देशों से एयर टू सरफेस मिसाइल मांग सकता है यूक्रेन, बड़ी खबर। यह देखिए अब आप, मिसाइल की कमी से रूसी फोर्स के हावी होने का खतरा। यह यहां पर रशिया की तैयारी है और वहां पर यूक्रेन का पैनिक है। यह देखिए अब आप, पलटवार नहीं होने पर रूस बमबारी तेज कर सकता है, यह इंफॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूं। ब्रिटिश अखबार का यूक्रेनी फोर्सेस को लेकर दावा, the financial times की यह रिपोर्ट है। फाइनेंशियल टाइम्स को हम कोट जरूर कर सकते हैं। इस सब के बीच में एक और बड़ी खबर, सीधे आइए, फिर से मैं बता रहा हूं, उसी ब्रेकिंग पे राहुल बड़ी बात फिर से आएंगे। यूक्रेनी सेना के पास मिसाइलों की कमी, यह देखिए अब आप, पश्चिमी देशों से एयर टू सरफेस मिसाइल मांग सकता है यूक्रेन। मिसाइल की कमी से रूसी फोर्स के हावी होने का खतरा, पलटवार नहीं होने पर रूस बमबारी तेज कर सकता है। राहुल सिर्फ इस ब्रेकिंग के साथ कॉमोडोर जीजे सिंह सर के पास आएंगे। <coughs> सर, यूक्रेन के पास मिसाइल नहीं है, they are panicked. यहां पर रशिया की तैयारी है, वहां पर यूक्रेन में पैनिक है।
तो बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, क्योंकि जैसे मैं कह रहा हूं जो इंटेंसिफिकेशन ये हो रही है, ये भीषण जंग हो रहा है, इसका एक तो रीजन ये भी है कि उनके पास अभी हथियार नहीं है, एयर टू सरफेस मिसाइल्स नहीं है, वो इसका पूरा फायदा उठाना चाहते हैं। साथ में मैं देख रहा हूं कि इस एरिया के अंदर जो मौसम है वो बिल्कुल क्लियर हो चुका है, दोनों के को राहत मिली है, दोनों खुल के लड़ रहे हैं।